जब भी बात आता है घर को कंस्ट्रक्शन करने का, तो सबसे पहले एक बात आपके माइंड में ज़रूर आता होगा, सरिया कौन सा कंपनी का ले, कौन सा ग्रेड का सरिया ले। ये पूरा अगर डिटेलिंग देखना है ना, बस कंप्लीट वीडियो देख लेना, इसमें ए टू जेड जानकारी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता, इस चीज़ की गारंटी मैं ले रहा हूँ। बस आप पूरे वीडियोस देख लेना, इसमें पूरे अच्छी तरीक़ा से मैं समझा दिया हूँ कि क्या है नहीं है, कौन सा चीज़ें देखना पड़ता है सरिया में, नहीं देखना चाहिए, सब कुछ बताए हैं। तो सरिया खरीदने जा रहे हो अगर reinforcement, तो इस वीडियो को पूरी अच्छी तरीक़ा से देख के जाना। देखो, सरिया की जब भी बात आती है ना, तो सबसे पहले माइंड में एक ही ख्याल आता है, कौन सी कंपनी। तो लोग सबसे पहले ब्रांड के ऊपर जाते हैं, कौन सी ब्रांड की। उसके बाद लोग देखते हैं कितने एम एम का सरिया ख़रीदना है। उसके बाद लोगों को मेन चीज़ पता नहीं होता है कि हमें कितने ग्रेड का सरिया ख़रीदना है, ठीक है। तो ये जो ग्रेड कितनी ग्रेड की है, ये चीज़ें आपको कैसे पता चलेगा कि हमें इतना ही ख़रीदना है, इतना डक्टिलिटी का होना चाहिए ताकि हमारा घर जो है काफ़ी हेवी बन सके। होता है ना, सब कुछ आप बनाने का प्रोसेस वगैरह सब कुछ अच्छी तरीक़ा से फॉलो कर रहे हो, पैसे भी अच्छा खासा लगा रहे हो। अगर मान लो कि वहाँ पे सरिया ही कमज़ोर लगा लिया तो फिर क्या होगा, तब तो फिर वो फ़ायदा ही नहीं रहा, क्योंकि पूरा घर जो टिका रहता है वो सरिया के ऊपर रहता है। सरिया का काफ़ी बड़ा भूमिका अदा किया जाता है घर बनाते टाइम। तो देखो, सरिया जब भी ख़रीदने जा रहे हो ना, तो सबसे पहले उसमें क्या चेक करना है कि वो कितना डक्टिलिटी का है, सरिया कितना लोड ले सकता है, ये चीज़ें ज़रूर चेक कर लेना। अब बोलोगे भाई मैं तो अब इस चीज़ के रिलेटेड पढ़ाई नहीं किया हूँ, आप पढ़ाई की हो, आप बताओ कि कितना लोड ले सकता है कि हम वो सरिया को ख़रीदें। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं, सरिया के ऊपर में ही सब कुछ लिखा रहता है जानकारी। आप जब खरीद रहे हो सरिया के ऊपर में सब कुछ जानकारी लिखा रहता है कि वो कितना एम एम का सरिया है। आप अपने पर्पस के हिसाब से सरिया को लो। सरिया कितना एम एम का है, जैसे कॉलम आपको बनाना है तो मिनिमम कितना एम एम का होता है, बारह एम एम। अब बारह एम एम सरिया को जैसे ही देखोगे, सरिया के ऊपर में लिखा रहेगा I S I, ठीक है, इंडियन स्टैंडर्ड कोड के हिसाब से उस चीज़ को डिज़ाइन किया जाता है, इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट के हिसाब से वो डिज़ाइन किया जाता है, ठीक है ना। I S I वहाँ पर एक मार्का होगा, लिखा होगा साइन, ठीक है। उसके बाद वहाँ पे ग्रेड लिखा रहता है कि डी, डी क्या होता है, डी पाँच सौ, पाँच सौ पचास डी, एस डी इस तरीक़ा से लिखा रहता है। तो इस चीज़ को कैसे समझे? तो ये जो सरिया पे जब आपका लिखा हुआ है तो वहाँ पे चेक करना है कि आपका 550 डी है या कितना डी है। डी चेक करना है। डी क्या होता है? डक्टिलिटी, क्यों आपके घर में कितना वो लचीलापन देगा। मान लो भूकंप आता है तो भूकंप में तो घर टूट के तो नहीं गिरता है ना, वो हिलता है काफ़ी ज़्यादा लेकिन टूटता नहीं है। किसके वजह से? क्योंकि उसमें सरिया अच्छा quality का लगाया हुआ है। जिस घर में अगर सरिया अच्छा quality का, अगर सरिया quality में नहीं लगाओगे तो क्या होता है कि वो घर कब गिरेगा नहीं गिरेगा कुछ पता ही नहीं रहता है। क्या पता है कि एक हवा का झोंका आया और चला गया घर, बहुत कुछ चीज़ें होती है। इसीलिए आपको इस चीज़ को ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रख लेना कि सरिया जो ले रहे हो तो कितना ग्रेड का है। जैसे यहाँ पे आता है आपका टी एम टी, ठीक है, टी एम टी भी आपको वहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा। तो टी एम टी कितना लेना है आपका? टी एम टी का मतलब क्या होता है? थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड होता है, ठीक है ना, कि उसको थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड कर दिया जाता है, जो बाहर से आपका हार्ड दिखेगा, अंदर से ये सॉफ्ट होगा। सॉफ्ट मतलब कि ये इतना भी सॉफ्ट आपके हाथ के जैसा सॉफ्ट नहीं होगा, वो लचीलापन होगा, उसका इलोंगेशन ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा लच-लच करता है। जितना ये डी ज़्यादा लोगे उतना ज़्यादा हैवी है। जैसे आप मान लो टाटा, टाटा का टाटा टिस्कॉन आता है, 550 एस डी में आता है। एस डी का मतलब क्या होता है? सुपर डक्टिलिटी है भाई, डक्टिलिटी होना चाहिए। अब मान लो कि आप दुकान में चले गए, नॉर्मल कोई भी सरिया उठा के ले आए जिसमें डक्टिलिटी ही नहीं है, जिसमें हाई कार्बन Steel है, उसमें कार्बन की परसेंटेज ज़्यादा है, तो वो चीज़ें हैं जो बेकार होता है, सही नहीं होता आपके घर के लिए हाई कार्बन Steel, इसीलिए लो कार्बन Steel का सरिया लिया जाता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं देखना है, यहाँ पे ज़्यादा इंजीनियरिंग आपको नहीं समझना है। सीधा दुकान में जाके 500 डी होना चाहिए, डी is a ductility, 500 से नीचे मत लेना, 500 से ऊपर हो जाए अच्छा है। जैसे आपका कैप्टन है 600 डी देता है, टाटा है 550 डी देता है। तो यहाँ पे सेफ्टी ऑफ फैक्टर सब कुछ लेके चला जाता है। बाकी जानकारी के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में।